जय हिंद बच्चों, आज डिस्कनेक्शन थ्योरी के तीसरे वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए फैक्टर्स और कंडीशंस और गाइडलाइंस फॉर डिस्कनेक्शन थ्योरी। जब आप डिस्कनेक्शन में बॉन्ड ब्रेकिंग करेंगे तो उससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि किन-किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है डिस्कनेक्शन करते समय। पहला रहेगा identify the functional group in given structure और target molecule. जो भी आपको target molecule दिया हुआ है उसमें आपको पहचानना है कि आपका फंक्शनल ग्रुप कहाँ पर है। सेकंड रहेगा in dissociation bond breaking takes place via heteroatom. आपको ध्यान रखना है कि आपके target molecule या स्ट्रक्चर में जो बॉन्ड आपको तोड़ना है वो वहाँ से तोड़ना है जहाँ पर कार्बन के साथ हेटेरोएटम लगा होता है। सर हेटेरोएटम क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा बच्चों, नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस, हेलोजन और ऑक्सीजन जो होते हैं ये हमारे हेटेरोएटम कहलाते हैं। Third is avoid bond breaking between heteroatom and aromatic ring. Sir बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है हमेशा। जब भी आप डिस्कनेक्शन के लिए जाएंगे तो आपको ये याद रखना है कि बॉन्ड तोड़ते समय अगर एरोमेटिक रिंग ऊपर दिखाए हुए हेटेरोएटम के साथ जुड़ी है तो वहाँ से वो रिंग और हेटेरोएटम के बीच का बॉन्ड नहीं तोड़ना है। ये हम आपको एग्जाम्पल के साथ आगे क्लियर जरूर करेंगे। Fourth is always break more reactive functional group. आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके कंपाउंड में एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप हैं तो पहले आप वो वाला फंक्शनल ग्रुप तोड़ेंगे जो मोर रिएक्टिव होगा। लेकिन सर पता कैसे चलेगा कि कौन मोर रिएक्टिव है? तो परेशान मत होइए, उसके लिए आपके लिए लेके आए हैं reactivity order of different functional group. आपको ये याद करना है। अगर आप इसको याद कर लेते हैं तो आपकी Chemistry के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएंगी, दूर हो जाएंगी। जैसे सर आईयूपीएसी, जैसे डिस्कनेक्शन, सर और भी बहुत सारे हैं जहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो मोर रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप है वो कार्बोक्सिलिक है और जो लीस्ट रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप है वो अमीनो है। तो इस ऑर्डर से आपको हेल्प मिलेगी डिस्कनेक्शन में। जो पांचवा है, if structure और target molecule has many functional group then bond breaking is favoured by chemoselectivity. आपको बॉन्ड ब्रेकिंग में ये ध्यान रखना है कि अगर एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप है तो वहाँ पर आपको बॉन्ड वहाँ से तोड़ना है जहाँ पर कीमोसेलेक्टिविटी उसको फेवर करेगी। तो सर अगर ये पांच पॉइंट कोई कर लेता है तो यकीन जानिए वो किसी भी डिस्कनेक्शन को इजीली कर पाएगा। लेकिन सवाल ये है कि सर ये पांच पॉइंट यूज़ कैसे करने हैं? तो घबराते क्यों हैं, आइए मेरे साथ, मैं आपको पांचों पॉइंट एक एक करके क्लियर कराता हूँ एग्जाम्पल के साथ।
तो आइए फिर पांचों पॉइंट जो ऊपर डिस्कस किए वो एग्जांपल के साथ क्लियर करते हैं। इस स्ट्रक्चर में आप देख रहे हैं Cl जो है ये सब्स्टिट्यूएंट है और यहाँ पे जो सल्फर आप देख रहे हैं ये सल्फाइड लिंकेज कहलाता है, जिससे दो रिंग आपस में जुड़ी हुई हैं। ये मेन फंक्शनल ग्रुप है और यहाँ पे आप देख रहे हैं दो अलग अलग इंक से ये पॉसिबिलिटीज़ हैं डिस्कनेक्शन के लिए, पॉसिबिलिटी वन, पॉसिबिलिटी टू। तो यहाँ से आपको डिस्कनेक्शन करना है और प्रैक्टिस करते हुए ये चेक करना है कि कौन सी पॉसिबिलिटी से डिस्कनेक्शन करना सही रहेगा। तो आइए फिर शुरू करते हैं पॉसिबिलिटी वन और पॉसिबिलिटी टू के साथ। अब हम लोग जाते हैं रूट वन से पाथ वन लेंगे, जहाँ पे हम डिस्कनेक्शन करेंगे फर्स्ट पॉसिबिलिटी से। जब यहाँ से बॉन्ड टूटेगा तो ये कहलाएगा सी एस डिस्कनेक्शन। ये कार्बन और सल्फर के बीच का बॉन्ड तोड़ रहे हैं, क्लियर हुआ आपको। और ये हमको कुछ पॉसिबल सिंथन मिलेंगे। आप जानते हैं यहाँ पर सल्फर और कार्बन के बीच का बॉन्ड टूटा है और सल्फर और कार्बन में सल्फर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है कार्बन से। बच्चों जितने भी हेटेरोएटम ऊपर डिस्कस किए हैं उन सब में कार्बन हमेशा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा और हमेशा जो हेटेरोएटम है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होंगे, तो सल्फर पे नेगेटिव चार्ज आएगा और कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। बात करते हैं बच्चों पॉसिबिलिटी टू की, पार्ट टू की। तो यहाँ पे जो बॉन्ड टूटेगा वो बेंजीन रिंग और सल्फर के बीच वाला टूटेगा, इसलिए हमने यहाँ पे डिस्कनेक्शन एरो पे लिखा हुआ है फिनाइल सल्फाइड बॉन्ड ब्रेकिंग। तो जब यहाँ से बॉन्ड टूटेगा तो ये कुछ पॉसिबिलिटी टू के अकॉर्डिंग पॉसिबल हमारे सिंथन ऐसे दिखाई पड़ेंगे। बेंजीन रिंग पे प्लस चार्ज आएगा और यहाँ पे सल्फर पे नेगेटिव आएगा। ये तो आपको क्लियर होगा कि सल्फर यहाँ पे हेटेरो एटम है। लेकिन एक बात ये है कि जो आपने यहाँ पे ये ब्रेकिंग की है ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो सिंथन आप देख रहे हैं फिनाइल पे आपको पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसको ना तो रेजोनेंस सपोर्ट करता है और ना ही बेंजीन का जो यहाँ पे कॉन्जुगेशन है वो सपोर्ट करेगा। तो ये जो आपने यहाँ पे कैटायन बनाया है, कैटायनिक सिंथन, ये डिस, इस डिस्कनेक्शन से पॉसिबल नहीं है। आपको कभी भी यहाँ पर ऐसे बॉन्ड नहीं तोड़ना है कि फिनाइल पे आपका पॉजिटिव चार्ज आए। इसको याद कर लीजिए, ये बॉन्ड ब्रेकिंग इनवैलिड है, गलत है। कभी भी आप हेटेरोएटम और फिनाइल बेंजीन रिंग के बीच का बॉन्ड नहीं तोड़ेंगे, अदरवाइज आपका डिस्कनेक्शन गलत हो जाएगा। ये गलत है, इनवैलिड है, ध्यान रखिएगा। तो आइए बच्चों लेते हैं सेकंड एग्जांपल। सेकंड एग्जांपल में दो पॉसिबिलिटी है, एक ग्रीन इंक से दिखाया है, दूसरी हमने रेड इंक से दिखाया है। तो आपको क्लियर हुआ दोनों पॉसिबिलिटी के बारे में। अगर पॉसिबिलिटी वन से जाते हैं तो डिस्कनेक्शन सीओ कहलाएगा और यहाँ से आपको दो फ्रेगमेंट मिलेंगे सीओ बॉन्ड के टूटने से। क्लियर है आपको, ओ पे नेगेटिव चार्ज आएगा और सी पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो ये दो पॉसिबल सिंथन हुए यहाँ पर सीओ बॉन्ड के डिस्कनेक्शन से। क्लियर है आपको।
बात करते हैं बच्चों रूट टू की। यहाँ पे ऑक्सीजन और फिनाइल रिंग के बीच का बॉन्ड टूटेगा। जब ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे फिनाइल कैटायनिक पार्ट मिलेगा और ये आपको एनायनिक पार्ट मिलेगा। तो दोनों सिंथन की अगर बात करें तो ये वाला सिंथन पॉसिबल नहीं है, ये आप जान चुके हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि ये इनवैलिड है, ये एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर ना तो एरोमेटिसिटी इसको सपोर्ट करेगी और ना ही बेंजीन रिंग के अंदर जो कॉन्जुगेशन ऑफ पाई बॉन्ड है वो इसको सपोर्ट करेगा। तो ये कैटायनिक पार्ट, ये जो सिंथन है कैटायनिक, ये नहीं पॉसिबल है। आपको कभी भी बॉन्ड नहीं तोड़ना है बेंजीन रिंग और ऑक्सीजन के बीच वाला। तो सर आपको ध्यान रखना है, यहाँ से डिस्कनेक्शन नहीं करना है, कभी भी ये डिस्कनेक्शन करेंगे तो आपका ये रॉन्ग हो जाएगा। बेंजीन रिंग और हेटेरोएटम के बीच का बॉन्ड नहीं तोड़ेंगे हम। आइए अब लेते हैं हम लोग थर्ड एग्जाम्पल। थर्ड एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं ये फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट के लिए बिल्कुल परफेक्ट स्ट्रक्चर है, परफेक्ट target molecule है। इसमें एक आदमी कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि इसमें फंक्शनल ग्रुप बहुत ज़्यादा है कि मैं कहाँ से इसको तोड़ूं, कहाँ से डिस्कनेक्शन करूँ, यहाँ से करूँ या फिर मैं डिस्कनेक्शन यहाँ से करूँ या यहाँ से करूँ, कहाँ से करूँ। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे अलग-अलग इंक से चार पॉसिबिलिटीज़ दिखाई हैं, चार डिस्कनेक्शन रूट दिखाए हैं, वन टू थ्री फोर। लेकिन सर पता कैसे चलेगा कि कौन सा डिस्कनेक्शन सही होगा? तो उसके लिए याद कीजिए पांचवा पॉइंट, उसमें बताया था कि कब जब आपके कंपाउंड में एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप हो तो वहाँ पे डिस्कनेक्शन जो होगा वो एज पर कीमो सेलेक्टिविटी होगा। कीमो सेलेक्टिविटी डिस्कनेक्शन को फेवर करती है। सर कुछ समझ में नहीं आया तो सिंपल सी भाषा में ध्यान रखिए कि बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप में से जो मोर रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप होगा वहां से बॉन्ड जल्दी टूटेगा और वो ही कीमो सेलेक्टिविटी को फेवर करेगा। सर मुझे पता कैसे चलेगा? तो आप ऐसी बात ना करें, आपको पहले ही एक डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप की रिएक्टिविटी ऑर्डर आपको बताया था, दिखाया था, डिस्कस किया था, वो आपको याद कर लेना है। तो अगर आप उसके थ्रू जाएंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ पे अमीनो ग्रुप जो है ये फंक्शनल ग्रुप जो मोर रिएक्टिव है, थर्ड पॉइंट दिखाया हुआ है ग्रीन कलर की इंक से, तो डिस्कनेक्शन यहाँ से करेंगे एज पर कीमो सेलेक्टिविटी। तो कीमो सेलेक्टिविटी का मतलब है मोर रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप जो पहले डिस्कनेक्ट करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि अगर हम लोग इन चारों पॉसिबिलिटी से जाते हैं तो हमें कौन-कौन से सिंथन मिलेंगे और वो हमको कैसे दिखाई पड़ेंगे। तो आइए पहली पॉसिबिलिटी से डिस्कनेक्शन करते हैं तो जानते हैं कौन से सिंथन मिलेंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये एनायनिक सिंथन है और ये हमारा कैटायनिक सिंथन है। ये हमको मिलता है सी ओ डिस्कनेक्शन से, पॉसिबिलिटी वन है ये, आप देख पा रहे हैं। अब बात करते हैं पॉसिबिलिटी टू से। डिस्कनेक्शन टू में आप पॉसिबिलिटी टू में ये जो बॉन्ड टूटेगा ये सी ओ डिस्कनेक्शन होगा। यहाँ से आप देख पा रहे हैं कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड, ये हमारा कैटायनिक सिंथन है और ये हमारा एनायनिक सिंथन मिला। चेक कीजिएगा, जो आपने पॉसिबिलिटी थर्ड और पॉसिबिलिटी फोर्थ से डिस्कनेक्शन किया होगा तो जो डिस्कनेक्शन आपने बनाए हैं आइए उनको चेक कराने का टाइम आ गया है। तो रूट थ्री से और रूट फोर से डिस्कनेक्शन के बाद ये पॉसिबल सिंथन होंगे।
तो बच्चों जो आपको रूट वन, सेकंड और फोर्थ से सिंथन मिले हैं तो आपने उनको चेक कीजिए, आप पाएंगे कि वो जो हैं वो इनवैलिड है और पॉसिबल नहीं है। अगर आप उसके थ्रू डिस्कनेक्शन करेंगे तो कीमो सेलेक्टिविटी उसको फेवर नहीं करेगी। Chemo selectivity more functional site यानी कि थर्ड पॉसिबिलिटी से ही जाएगी और वहीं से डिस्कनेक्शन आपका करेक्ट होगा। तो बच्चों आज की वीडियो में हमने जाना कि डिस्कनेक्शन करते हुए हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, हमारी गाइडलाइन क्या होगी। यकीन जानिए अगर आप इस गाइडलाइन को क्लियर कर लेते हैं, इन पांचों पॉइंट को क्लियर कर लेते हैं, तो आपका डिस्कनेक्शन हमेशा सही होगा, चाहे स्ट्रक्चर कितना भी बड़ा और भयंकर क्यों ना हो। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमको लिख सकते हैं। Thanks for watching.